नमस्कार। खेती में हमें अगर खर्चे कम करने हैं और पेस्टिसाइड्स बहुत कम करने हैं, जैसे आगे कॉटन की फसलें आ रही है गेहूँ के बाद में, तो अपन केंचुआ जो फार्मिंग है, केंचुआ फार्मिंग अपन करते हैं तो सारे खर्चे अपने कम हो जाते हैं। इसी से रिलेटेड मैं आपको ले चलता हूँ केंचुआ प्लांट की ओर और, और केंचुआ खाद की आपको जानकारी देते हैं। ये शेड बना हुआ है पूरा, शेड बना के इसके नीचे ये केंचुआ के जो बेड है वो लगाए हुए हैं। इससे ये फ़ायदा रहता है कि जब भी टेम्परेचर ज़्यादा होता है, ऊपर ये जो है ये नब्बे परसेंट धूप कवर करती है, दस परसेंट धूप अंदर आती है गर्मियों में। सर्दियों में बारिश है या ओस है या ज़्यादा ठंड का ऊपर से वह नहीं रहता, इसलिए ये ऊपर से लगाई हुई है। ये इस तरह से इसके नीचे बेड लगा दिए हैं और इसमें ये
पिछले वीडियो में हमने आपको बेड बनाना बताया था। अब इस तरह से जब अपन केंचुओं के लिए बेड खाद डालने के लिए तैयार कर लेते हैं, उसके नीचे अपने को हल्का कचरा या तूड़ी या गली सड़ी हुई तूड़ी ये अब बेडों के नीचे ज़रूर डालना है। ये इस तरह से ये डाला हुआ है ताकि जो बर्मी वास निकलता है वो हमें आराम से प्राप्त हो सके, बाहर निकल सके। और केंचुए जब नीचे तक गोबर को खा लेते हैं तो वो इस कचरे में आ जाते हैं। अब वो अपन इस पे गोबर डाल देते हैं। गोबर से ये बेड यहाँ पे भरा हुआ है और इस पे ये केंचुए डाले जाएंगे। केंचुए इन कट्टों में जो केंचुए हैं वो इस मेड के ऊपर पूरे के ऊपर थोड़े थोड़ा थोड़े थोड़े केंचुए डाल दिए जाएंगे ताकि इसमें फिर अपन इसको जब कचरे से ढक देते हैं तो ढलान उधर से अपन पानी डालेंगे तो ढलान से पानी बाहर निकलता रहेगा और रेगुलर इस पे शुरुआत के दो तीन दिन पानी अपने को डालते रहना है। और इसके एक बार बेड बनाने के बाद में अपने को इस पे पानी डालने का सुबह शाम का काम ज़रूरी है, बाकी इसमें कोई ज़्यादा मेहनत नहीं होती। केंचुए ऑटोमेटिक खाद तैयार करते रहते हैं। फिर उसके बाद अपनी जो विधि होती है उसको खाद को छानना, केंचुओं को अलग करना, vermiwash का उपयोग करना, वो चीज़ें रह जाती है, वो हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे। अभी ये जो बाग इधर आप पीछे बाग भी देख रहे हैं, उसके ये केंचुआ खाद द्वारा तैयार किया जाएगा पूरा का पूरा बाग। और मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि बेड में केंचुए किस तरह से डाले जा रहे हैं। ये बिल्कुल ठंडा किया हुआ गोबर है और इस पर एक दो बार पानी भी डाल दिया था। अब ये केंचुए इसमें जो डाल रहे हैं ये धीरे धीरे कट्टों में से निकाल के डाल दिए जाएंगे। एक कट्टों में अभी आप देखेंगे तो ये जो गोबर है इसमें बहुत सारे केंचुए हैं, इनकी बहुत ज़्यादा संख्या होती है। इसमें अंडे, बच्चे, बड़े केंचुए सारे होते हैं और इसका एक माप तोल होता है, ये अलग से बाहर नहीं निकाले जाते गोबर। इनके जो तोल होता है वो गोबर के साथ ही तोल होता है। और जैसे कि अपन तीन किलो गोबर में एक किलो केंचुए मान सकते हैं। अगर केंचुओं की संख्या ज़्यादा हो और ज़्यादा केंचुओं की संख्या हो, गोबर थोड़ा और कम कर दी कर दिया जाए किसी तरीके से, तो दो किलो गोबर में एक किलो केंचुए मान सकते हैं। ये माप तोल इस तरह का होता है। वो हम आने वाले वीडियो में आपको बताएंगे कि केंचुओं का तोल किस तरह से होता है, अपने को कहाँ ये अवेलेबल होते हैं। बेड लगाने के बाद में अपने को उसको पराली या कचरे से ढक देना है ताकि हमारा गोबर में है जो बराबर है नमी बनी रहे। इस पे अपन कचरे पे पानी डालेंगे, पराली पे पानी डालेंगे तो गोबर में नमी भी बनी रहेगी और ये आ, आ, जो अपने जानवर है जैसे चीड़ी है या जो लटे या केंचुए चुग सकते हैं, खा सकते हैं, उनसे भी सेफ रहता है और डायरेक्ट गोबर पे धूप नहीं पड़ती। केंचुए हैं वो धूप में अंदर चले जाते हैं। अंधेरा इनको सबसे ज़्यादा जो पसंद है केंचुओं को वो अंधेरा पसंद है, ये अंधेरे में रहना पसंद करते हैं। तीसरा ये जो ये नाली देख रहे हैं, इस तरह की बेडों की जो ढलान है इस पर अपन नाली बना के नीचे एक स्टोर कर देंगे। ये जितना भी पानी आएगा वो स्टोर में आता रहेगा। ये नीचे यहाँ पे टैंक दबाए हुए हैं और जो दोनों तरह से बेडों का जो पानी आएगा वो नीचे स्टोरेज होता रहेगा। तो इससे क्या होगा, जो बर्मी वास जितना भी निकलेगा वो आ, अपने बहुत ज़्यादा काम आएगा, स्प्रे में भी काम आएगा, नीचे अपन उसको ज़मीन में भी आ,
ज़मीन में भी अपन इस तरह से पानी के साथ या ड्रिप द्वारा या ये जैसे ड्रम में आप अभी देखेंगे ये पानी के अंदर बर्मी बास छोड़ा रहा जा रहा है। ये अकेला बर्मी बास है और इसमें अपन बैक्टीरिया भी तैयार कर सकते हैं और वो बैक्टीरिया अपन पानी या ड्रिप के द्वारा डायरेक्ट जब अपन फसल में पानी देते हैं तो अपन साथ के साथ उसको दे सकते हैं। ये एक आसान विधि है। ये ड्रम है जो भरा हुआ है अभी आप देख रहे हैं और ये बर्मी बास पूरी तरह से हल्का और घुलनशील होता है, पानी के साथ साथ ये फसल में चला जाता है। अभी ये प्याज की फसल है, इसमें ये बर्मी बास छोड़ा जा रहा है जिसके बेहतरीन रिजल्ट हमने पिछले पानी पे दिया था तो अच्छे रिजल्ट मिले थे। अभी दोबारा अभी ये बर्मी बास हम प्याज में दे रहे हैं। ये आप देख लो, ये इस बिल्कुल आसान विधि है। इसके द्वारा आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। आप ड्रम भरकर इसमें एक पाइप द्वारा या नल द्वारा इसको छोड़ सकते हैं, जो धीरे धीरे पानी में ये इस तरह से मिक्स होता जाएगा और फसल के बहुत ही अच्छे उत्पादन में अपने को सहायक होगा। बेडों पर पानी इस तरह से पानी अपने को रेगुलर पंद्रह दिन तक ज़्यादा पानी देने की आवश्यकता होती है। रेगुलर अपन इस पे पानी डालते रहेंगे। आप शुरुआत के तो दिनों में दो बार पानी दे सकते हैं, सुबह और शाम, शुरुआत के पाँच दिन तक, और उसके बाद आप रेगुलर पंद्रह दिन तक सुबह पानी भरपूर पानी दें। ज़्यादा गोबर में नमी रहेगी, उससे अपने को ज़्यादा लाभ मिलेगा। और आ, किसान भाइयों, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। हम आने वाले वीडियो में बहुत अच्छी महत्वपूर्ण जानकारियाँ लेके आएंगे।